हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं Rajasthan Patrika newspaper Jaipur edition 4 Nov. तो बने रहिए वीडियो में साथ अंत तक। There is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पेज नंबर पर बात की जा रही है, ये बात है यूरोप की वियना, ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना। वहाँ पर मुंबई जैसा एक आतंकी हमला हुआ है, तो उसके संबंध में न्यूज़ आई है यहाँ पे। तो मुंबई का हमला किस साल में हुआ था मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, क्योंकि उसी के समान ये हमला हुआ है ऑस्ट्रिया के अंदर वियना में। तो देख लेते हैं, इसकी लोकेशन जान लेते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। वियना मैं पर्सनली जाके आ चुका हूँ, बहुत ही सुंदर कंट्री है वियना। इसके 7 राज्य हैं और एक फेमस पर्सनैलिटी है बहुत ही यहाँ पे, मोजार्ट। आप जब भी यूरोप के अंदर क्लासिकल जब आप संगीत की बात करेंगे यूरोप में, तो वहाँ पे एक फेमस नाम आपको मिलेगा मोजार्ट। तो मोजार्ट बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी है यूरोप के अंदर, जिनका संबंध ऑस्ट्रिया से, इनका जन्म साल्सबर्ग में हुआ था ऑस्ट्रिया के अंदर। अब आप देख सकते हैं, मैं ये ऑस्ट्रिया देश है, तो यहाँ पर है साल्सबर्ग, जहाँ पर कि मोजार्ट का जन्म हुआ था, उसी कैपिटल है वियना, यहाँ पर कि ये हमला हुआ है। तो ये ऑस्ट्रिया का लोकेशन है। आप देख सकते हैं आप कौन कौन से देश इसके साथ बॉर्डर साझा कर रहे हैं। यहाँ पे हंगरी, ये स्लोवाकिया, चेक रिपब्लिक, जर्मनी, यहाँ पे ये फिर ये जो है स्विट्ज़रलैंड वाला एरिया हो जाता है यहाँ पे, फिर है ये स्लोवानिया है यहाँ पे, और इटली है। तो इस प्रकार से ये सारे के सारे इतने जो देश हैं इससे बॉर्डर शेयर करते हैं, तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब मेरा आपसे एक और प्रश्न है कि ऑस्ट्रिया के अंदर कौन सा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है? कुछ और एक मतलब कम से कम आप मेरे को एक बताइए कमेंट बॉक्स में कि कौन सा ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका कि हेडक्वार्टर ऑस्ट्रिया के अंदर है, क्योंकि इंपॉर्टेंट बन जाता है, पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। अच्छा, क्योंकि एक बहुत ही अच्छा और शांत कंट्री है ऑस्ट्रिया, न्यूट्रल रहता है बहुत ज़्यादा ये, तो आपको पता होना चाहिए। और ऑस्ट्रिया और ऑस्ट्रेलिया में भी डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। ऑस्ट्रिया यूरोप का कंट्री है और ऑस्ट्रेलिया एक अलग से महाद्वीप है। पेज नंबर पे एक और न्यूज़ है, ये Rajasthan के अंदर कुछ अभी चेंजेस किए हैं हेड्स को लेकर के, तो इंपॉर्टेंट है, जान लेते हैं एक बार। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि मुख्य सचिव जो है Rajasthan के वो बना दिए गए हैं अभी, आ, इनका नाम है निरंजन आर्य जी। तो निरंजन आर्य जी वर्तमान में Rajasthan के मुख्य सचिव हैं, ये नए मुख्य सचिव बन गए हैं राजीव स्वरूप के बाद। और जो डीजीपी हैं, मतलब कि Rajasthan पुलिस के जो मुखिया हैं, वो भी नए बना दिए गए हैं, इनका नाम है मोहन लाल लाठर। ये अभी नए पुलिस महानिदेशक बना दिए गए हैं। इनसे पहले कौन थे उनका नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आप। और तीसरी पर्सनैलिटी है ये है श्रुति शर्मा। तो राजस्थान फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है उनका हेड बना दिया गया है श्रुति शर्मा जी को, एक फीमेल है, बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी है ये श्रुति शर्मा जी, बहुत अच्छे काम किए इन्होंने, इनके प्रीवियस रिकॉर्ड है इनके। तो ये कुछ तीन चेंजेस किए हैं, तो इनके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, कभी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पेज नंबर में बात की जा रही है, ये एक खगोलीय घटना होने वाली है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि 400 साल बाद इस प्रकार की घटना होने जा रही है। तो यहाँ पे क्या होने वाला है कि इस खगोलीय घटना में बृहस्पति और शनि दो ग्रह हैं ये, तो ये आपस में मतलब ये बहुत पास आ जाएंगे, बहुत नज़दीक आ जाएंगे। ये ऐसी खगोलीय घटना दिसंबर के महीने में होगी। तो इसको बताया गया है, इसका नाम दिया गया है, टर्म याद रखिएगा, हीलियोसेंट्रिक कंजंक्शन। तो हीलियोसेंट्रिक कंजंक्शन इसका नाम दिया गया, अर्थात सूर्य केंद्रित संयोग ये बन रहा है, तो ये बताया गया है। अच्छा, इसी प्रकार से अभी कुछ दिनों पहले मैंने आपको न्यूज़ में बताया था कि एक ग्रह था जो कि पृथ्वी के नज़दीक आ गया था, उस ग्रह का नाम बताइए। मैंने बताया था कि आप बिना किसी गैजेट के उस ग्रह को पृथ्वी से देख सकते थे, इतना पास आ गया था वो ग्रह पृथ्वी के। उस ग्रह का नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो देख लेते हैं ग्रहों की थोड़ी सी स्थिति अब हम। तो ये है सोलर सिस्टम पूरा का पूरा, ये है सन, इसके चारों ओर ये इस प्रकार से ग्रह घूमते रहते हैं। ग्रहों का मतलब इसकी डेफिनेशन में ही आता है कि जो घूमता है उसे हम ग्रह बोलते हैं। उस मतलब कि उसका एक रोटेशन होना चाहिए, जो घूमने वाली चीज़ है उसको हम ग्रह की कैटेगरी में डालते हैं। इसकी एक डेफिनेशन है ये। अच्छा, अब इसमें चार ग्रह हैं ये, इनको हम बोलते हैं इनर प्लेनेट, और फिर ये आउटर प्लेनेट में आते हैं चार ग्रह। तो पहले नौ थे, अभी आठ हो गए, एक को हटा दिया गया है। वो कौन सा हटाया है आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके नाम बताइए। तो सबसे पहला जो है गर्म ग्रह भी जिसे हम बोलते हैं, इसका नाम है मरकरी। उसके बाद है फिर वीनस, वीनस के बाद अर्थ, अर्थ के बाद मार्स, मार्स के बाद सबसे बड़ा ग्रह जो है ग्रहों में उसका नाम है जुपिटर। तो इस ग्रह की बात चल रही है और सैटर्न की बात चल रही है, जस्ट इसके साइड बगल में ही है। जुपिटर के बाद सैटर्न आता है, फिर आ जाता है यूरेनस और उसके बाद नेपच्यून। तो ये जो ग्रह है ये घूमते रहते हैं इस प्रकार से, इस प्रकार से ये घूमते रहते हैं। तो ये बताया जा रहा है कि ये इसके पास आ जाएगा जुपिटर के पास में। तो ये बताया भी जा रहा है कि अगर मौसम साफ रहता है, साफ रहता है, प्रदूषण नहीं होता है, तो आप इसे आप इसे भारत से भी देख सकते हैं इस प्रकार की घटना को। तो ये खगोलीय घटना होने जा रही है। अब मेरा एक और प्रश्न है आपसे कि एस्ट्रॉइड बेल्ट और क्यूपर बेल्ट किन ग्रहों के बीच में पाई जाती है, होती है? तो ये मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मैं आपको पहले भी जिक्र कर चुका हूँ एस्ट्रॉइड बेल्ट और क्यूपर बेल्ट का। तो इंपॉर्टेंट है, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, ग्रहों की आपको लोकेशन पता होना चाहिए, कौन सा पहले आता है, कौन सा बाद में आता है, इनर प्लेनेट कौन से हैं, आउटर प्लेनेट कौन से हैं। तो देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। पेज नंबर दो में बात की जा रही है, कल ही हमने इस न्यूज़ को कवर किया था। ये बात की गई है तेजस की। तो हम बता रहे थे कल ही इसमें आई थी न्यूज़ है कि तेजस की तबीयत गड़बड़ चल रही है। ये एक लाइन है, एक शेर है ये, तो इसकी अभी मृत्यु हो गई है तेजस की नाहरगढ़ जैविक उद्यान में। तो नाहरगढ़ जैविक उद्यान जयपुर के अंदर स्थित है, यहाँ पर इसकी मृत्यु हो गई है। मैंने आपसे कल प्रश्न पूछा था कि Rajasthan में कितने जैविक उद्यान हैं, आप मेरे को बताइए। तो Rajasthan में पाँच जैविक उद्यान हैं। नाहरगढ़ जयपुर के अंदर है, अभेड़ा अभी अभी कोटा के अंदर बनाया गया है, सज्जनगढ़ उदयपुर के अंदर है, दो हैं फिर आपके जोधपुर और बीकानेर में। उनका नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए नाम क्या है बीकानेर और जोधपुर के अंदर जो है, क्योंकि चर्चा काफ़ी ज़्यादा चल रही है तो आपसे पूछा जा सकता है इनके बारे में भी।
पेज नंबर आठ पे न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये। तो यहाँ बात की जा रही है वर्षा राव की, मेवाड़ से इनका संबंध है वर्षा राव का। ये मिसेज यूनाइटेड नेशंस में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी 2020-21 में, अभी सॉरी 2021 में मतलब ये करेंगी ये प्रतिनिधित्व इसका। तो इसके लिए ये न्यूज़ यहाँ पे कवर की गई, तो इंपॉर्टेंट बन जाता है। Rajasthan से इस प्रकार की पर्सनैलिटी जब इंटरनेशनल लेवल पर जाकर के रिप्रेजेंट करती हैं तो ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो कुछ और भी इन्होंने खिताब हासिल किए हैं। 2016 में वर्षा राव मिसेज उदयपुर रह चुकी हैं, 2017 में मिसेज इंडिया हेरिटेज रह चुकी हैं ये, और 2019 में मिसेज इंडिया यूनिवर्स का खिताब भी इनको मिल चुका है वर्षा राव जी को। और रोड सेफ्टी प्रोग्राम 2020-21 के लिए इनको ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया है। तो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी बन जाती हैं वर्षा राव, आप याद रखिएगा, इनका संबंध मेवाड़ से है, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, ये इनकी पिक्चर यहाँ पे दी गई है। पेज नंबर नौ पे बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कि लखनऊ जो एयरपोर्ट है, लखनऊ एयरपोर्ट का नाम है चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। तो इसको अडानी समूह को दे दिया गया पचास साल के लिए। तो अडानी समूह अब इसको ऑपरेट करेगा, तो ये सारी की सारी अभी मतलब एक तरीके लीज पे दे दिया गया है। अब मैं आपको इस प्रकार की न्यूज़ पहले भी कवर करा चुका हूँ। इसके लखनऊ के अलावा भी अन्य एयरपोर्ट भारत सरकार ने दिए हैं अडानी समूह को, उनमें से एक Rajasthan का भी है। तो उनका नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम के अंदर। पेज नंबर नौ पे बात की जा रही है, ये बात की जा रही है कि आसमान छू रहे हैं सब्जियों के दाम, स्पेशली यहाँ बात की जा रही है आलू प्याज टमाटर की। तो आलू प्याज टमाटर को कंट्रोल करने के लिए इसके लिए एक प्रोग्राम लाया गया था बजट में। केंद्रीय सरकार केंद्रीय सरकार जो है अपने बजट में एक प्रोग्राम लेके आई थी, एक टर्म यूज की थी उन्होंने, मैं आपको कवर कर चुका हूँ उसको न्यूज़पेपर के अंदर। वो टर्म कौन सी है जो कि आलू प्याज टमाटर के दाम को कंट्रोल करने के लिए लाई गई थी और क्या प्रोग्राम लाया गया था ताकि इनकी जो प्राइस है उनकी मॉनिटरिंग की जा सके रियल टाइम बेसिस पे। मैं आपको कवर करा चुका हूँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। बहुत ही इंटरेस्टिंग नाम है वो आलू प्याज टमाटर के लिए जो लेके आई थी केंद्रीय गवर्नमेंट अपने बजट में। पेज नंबर नाइन पे स्पोर्ट्स संबंधी न्यूज़ है, यहाँ पे ये बात की जा रही है डियागो माराडोना की। तो डियागो माराडोना का संबंध अर्जेंटीना से है। ये एक बेहतरीन फुटबॉलर रह चुके हैं, वर्तमान में कोच हैं, तो अभी ये हॉस्पिटलाइज हो गए हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको कवर किया है न्यूज़ को, तो पता होना चाहिए इनका संबंध अर्जेंटीना देश से है और ये एक फुटबॉलर हैं Maradona, Diego Maradona. Page number दस से बात की जा रही है, इंपॉर्टेंट है साइंस के हिसाब से, मतलब यहाँ पे ये तो ये बात की जा रही है रेगिस्तानी एरिया, रेगिस्तानी एरिया Rajasthan और गुजरात के अंदर लगता है। तो वहाँ पे बनासकांठा जो एरिया है गुजरात में, वहाँ पे क्या बात की जा रही है कि आपको पता है कि रेगिस्तान जो डेजर्ट जो एरिया होता है वहाँ पानी की बड़ी किल्लत रहती है। तो उस समस्या से निजात पाने के लिए कुछ डेवलपमेंट किए हैं बनास दूध डेयरी ने और सफलता भी हासिल की है। ये क्या किए हैं, हवा से पानी बनाया जाएगा अब। तो हवा से पानी कैसे बनाया जाएगा देख लेते हैं। ये एयर के कंपोनेंट हैं, ये आपको बहुत ही मेजर पता होना चाहिए, कई बार रिपीटेडली पूछे जाते हैं एग्जाम्स के अंदर। तो हवा कैसे बनती है, नाइट्रोजन सबसे बड़ा पार्ट होता है, अठहत्तर परसेंट इसका होता है।
उसके बाद होता है ऑक्सीजन से बनती है, बीस प्रतिशत पार्ट इनका होता है। तो तकरीबन अट्ठानवे परसेंट हंड्रेड में से नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ले जाते हैं। अब उसके बाद सबसे बड़ा पार्ट है वाटर वेपर, इसी की बात की जा रही है। इसको यहाँ से निकाला जाएगा, अलग किया जाएगा, जो भी उनका प्रोसेस रहेगा। वाटर वेपर यानी पानी की बूंदें, तो एक प्रतिशत भाग हंड्रेड परसेंट में से इसका है, यानी कि seventy eight plus twenty ninety eight plus one ninety nine percent ये पार्ट हो जाता है। इसके अलावा छोटे छोटे पार्ट होते हैं जैसे carbon dioxide and other gases point zero three percent, inert gases mainly argon point nine seven percent. तो ये आपको कम से कम ये नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और वाटर वेपर के बारे में तो पता ही होना चाहिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट घटक हैं ये, जो एयर के कंपोनेंट है, कॉम्पोजिशन जो है एयर की, उसके बारे में। तो ये इसका आप कॉम्पोजिशन याद रखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। ये न्यूज़ है, पेज नंबर दस पे न्यूज़ है यहाँ पे। तो ये मैं आपको पहले भी कवर करा चुका हूँ कि टर्की और ग्रीस के अंदर जो अर्थक्वेक आया था उसने कई लोगों की आ, मतलब आ, उनकी मतलब जान ले ली। वो जो अर्थक्वेक आया था तो वहाँ पे अभी मलबा निकाला जा रहा था, तो चार दिन बाद भी एक ज़िंदगी बच गई है। ये देख सकते हैं इसको, ये फोर्स यहाँ पे रेस्क्यू करने का काम किया जा रहा है इनके द्वारा। तो इनकी अभी सांस चल रही थी चार दिन बाद भी, ये जो इनको बचाया गया है। तो ये इज़मिर शहर की बात की गई है टर्की का, तो इंपॉर्टेंट है। मैं आपको मैप में दो तीन बार इसको कवर करा चुका हूँ, तो आपको टर्की का मैप और ग्रीस का मैप आइडिया होना चाहिए। और इन दोनों के बीच ये ग्रीस है, ये टर्की है, और मैं आपको बताया था एजेंसी इनके बीच में है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है जहाँ पर कि इस अर्थक्वेक का एपेक्स सेंटर था, मतलब यहाँ से ये निकला था एजेंसी से। इन दोनों देशों में इन्होंने कुछ बर्बादी की है इस अर्थक्वेक ने। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि और भी लोग इस प्रकार की वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और आप मुझे अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं या ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद।